अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका दीनी भाई affukhan उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से। तो सामाइन, आज इंशाअल्लाह हम साबित करेंगे जो देवबंदियों के जो अल्लामा हैं उनके घर की गवाही से कि ये एक्चुअल में जो hanfi अपने आप को 24 घंटा कहते रहते हैं कि हम तो muqallid हैं, हम तो muqallid हैं, तुम ghair muqallid हो, तुम ghair muqallid हो, और अहले सुन्नत ahlehadees को माज़अल्लाह वो लोग जो ताना है ताना देते रहते हैं कि भैया तुम लोग तो ghair muqallid हो, हम इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के muqallid हैं। जबकि आज इंशाअल्लाह मैं साबित करूंगा कि घर से आग लग गई घर के चिराग को, ये कोई muqallid नहीं है, ये एक्चुअल में सबके सब ghair muqallid हैं। इस दुनिया में कोई भी, चाहे वो कोई भी hanfi हो, चाहे barelvi हो या deobandi हो, अपने आप को इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वो अपने आप को muqallid साबित कर ही नहीं सकता, वो धोखा देता है, सब ghair muqallid हैं। आइए, आले देवबंद के जो अल्लामा हैं उनका नाम है मौलाना मौलाना तकी उस्मानी साहब, जो एक deobandi आलिम हैं। वो ये कहते हैं कि अहनाफ ने बहुत से मसले में इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के कौल को छोड़ा है, जैसे तालीमुल quran को इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह वो जायज़ कहते थे, लेकिन अहनाफ ने उसको जायज़ करार दिया है। अल्लाह अकबर। ये हो रही है taqleed इनकी। ये कौन सी taqleed है भैया? हम्म, यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, वो किसी अमल को कह रहे हैं कि ये चीज़ को ना करो, ये नाजायज़ है, और hanfi आज के दौर के कह रहे हैं कि नहीं हमारे वहाँ जायज़ है। मतलब जो इमाम कह रहे हैं कि भैया वो नाजायज़ है और आज के hanfi कह रहे हैं कि जायज़ है। तो इससे साबित होता है कि आज के जो hanfi हैं वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह से बड़े मुजतहिद हैं। <laughs> तो गोया ये सब के सब हो गए अपने ही कौल से साबित हो गए, ये खुद ghair muqallid हैं। तो आज के बाद हमें ताना देना छोड़ दें, हम ना muqallid हैं ना ghair muqallid हैं, हम तो मुत्तबे सुन्नत, अहले सुन्नत, ahlehadees हैं, ठीक है। हमको ना muqallid बनने का शौक़ है ना ghair muqallid बनने का शौक़ है। ये जो muqallid है और ये जो इसका उल्टा है ghair muqallid, ये सब तो बाद के दौर की ये पैदावार है, इसका दीन islam से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। और ये जो हमारे देवबंद के अल्लामा हैं मौलाना तकी उस्मानी deobandi साहब, इन्होंने तो एक मसला एग्ज़ाम्पल पे दिया है कि अहनाफ ने बहुत से मसले मसाइल में इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के कौल को छोड़ा है, जैसे तालीमुल quran को अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह वो कहते थे कि ये जो काम है ये नाजायज़ है, लेकिन अहनाफ ने इसको जायज़ करार दिया। इसी तरीके से बहुत सारे काम हैं, जैसे इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक जो माएँ हैं वो अपने बच्चों को ढाई साल दूध पिलाएंगी, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़रमाता है quran में सूरह अल-बकरा सूरह नंबर दो आयत नंबर दो सौ तैंतीस में कि माएँ अपने बच्चों को वो दो साल दूध पिलाएं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं दो साल दूध पिलाएं, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि ढाई साल दूध पिलाएं। तो अहनाफ ने इस मामले में भी अपने इमाम को छोड़ा है, यानी कि वो खुद हो गए गैर muqallid. इसी तरीके से इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक जो शव्वाल के जो जो छः रोज़े रखे जाते हैं रमज़ान के बाद, वो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक मकरूह थे। मकरूह यानी कि नापसंदीदा, जो आता है फ़तावा आलमगीरी में। लेकिन आज के तमाम hanfi, चाहे वो barelvi हों deobandi हों, वो शव्वाल के जो छः रोज़े होते हैं उसको जायज़ समझते हैं। और अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुस्लिम शरीफ की hadees है कि कि जिसने रमज़ान के बाद अगर उसने शव्वाल के छः रोज़े रखे तो गोया उसने पूरे साल के रोज़े रखे। तो हनफियों ने अपने इमाम के इस कौल को भी छोड़ दिया, तो वो खुद हो गए अपने कौल से, अपने उसूल से, अपने ही फतवे से वो खुद बन गए गैर muqallid. तो वो कहाँ बचे muqallid? तो ये धोखा देना छोड़ दें। इस तरीके के सैकड़ों मसाइल अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक लाइन में बता सकता हूँ, सैकड़ों मसाइल, एक से एक बढ़ के मसाइल जिसमें हनफियों ने अपने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के कौल को, राय को, कयास को उन्होंने छोड़ दिया है। तो वो काहे muqallid बने हुए हैं? किस हक से अपने आप को muqallid कहते हैं? कोई muqallid नहीं है, सब गैर muqallid हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह देवबंदियों की जो किताब है उससे साबित कर दिया है। इतना ही आपको बताना था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।